नवरात्र की शुर्वात हो गई है इन नौ दिनों में पूरी भक्ती से मा दुर्गा की उपासना की जाएगी नवरात्र देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग धंग से मनाया जाता है खास तोर पर गुजरात और बंगाल में नवरात्र की अलग ही रोनक देखने को मिलती है नवरात्र का हर दिन मा दुर्गा को समर्पित रहता है तो वहीं नवरात्र के नौ दिनों तक दुर्गा मा के अलग-अलग नौ रूपो की पूजा की जाती है नवरात्र के अंतिम दिन को महनवमी कहा जाता है और इस दिन कन्या पूजन किया जाता है तो नवरात्र का हर दिन का एक खास महत्व होता है शादन नवरात्र का आज पहला दिन है और आज माशेल पुत्री की पूजा की जाती है मंदिरों में माता की भक्तों की भीर देखने को मिल सकती है कोरोना काल में लोग मंदिर पहुंच रहे हैं पूजा पाट कर रहे हैं हलकि इस बार कुछ प्रोटोकॉल्स का ध्यान रखना लोगों के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि एक चुनोती है प्रसाशन के सामने भी लोगों के सामने भी कि किस सरीके से कोरोना गाइडलाइन का पालन किया जाए खुद को सुरक्षित रखा जाए और मा की पूजा अर्चना भी की जाए ये तस्वीरे जंडे वालान से आप देख रहे हैं जहां तमाम रूल्स और रेगुलेशन का पालन कराया जा रहा है शार्दे नवरात्र का पहला दिन है आज पहले दिन शद्धालू मा के दर्बार में पहुँचते हैं अपनी हाजरी लगाते हैं और भारी भीड आज देखने को मिलती है मंदिरों में हाला कि इस बार ये भारी भीड देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि तमाम COVID-19 के प्रोटोकॉल्स का पालन करना बहुत जरूरी होगा तो मंदिरों में माता की भक्तों की भीड देखी जा सकती है लेकिन हर बार जिस सरीके से नवरात्र में भीड देखने को मिलती थी इस बार वो नहीं होगा लोगों को कुछ चेंजिस इस बार करने पड़ेंगे क्योंकि इस बार अगर हम दिल्ली के बड़े मंदिरों की बात करें तो दिल्ली के बड़े मंदिरों में ना तो फूल मालाएं Allowed है और ना ही को चड़ावे का समान allowed है क्योंकि हर बार यह allowed होता था और इस बार COVID-19 के तहट यह allowed नहीं होगा तो इस बार लोग सिर्फ हाजरी लगाने के लिए मंदिर में जा सकते हैं माता के दर्शन कर लें के लिए मंदिरों में जा सकते हैं हमारे साथ हरिद्वार से धर्मेंद्र चौधरी जोड़ गए है उनका रुख करेंगे धर्मेंद्र हरिद्वार में किस सरीके से रौनक देखने को मिल रही है नवरात्र के पहले दिन और प्रसाशन की तरफ से क्या कुछ विवस्थाय की गई है धर्मेंद्र संपर्क करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि शार्द नवरात्र का पहला दिन माशयल पुत्री की पूजा आज की जाती है और पहले दिन माशयल पुत्री को भोग लगाया जाता है उनकी पूजा अर्चना की जाती है और कोरोना काल में इस बार पहली बार शार्द्य नवरात्र इससे पहले जो नवरात्र थे चैत्र के नवरात्र वो भी कोरोना काल में ही थे लेकिन इस बार शार्द्य नवरात्र जो है वो कोरोना काल में है और इसलिए पसाशन के तहर भी एक बहुत बड़ी चुनोती है कि किस तरीके से भक्तों को दर्शन भी कराया जाएं और स्वास्ते का भी ध्यान रखा जाएं सुरक्षित भी रखा जाएं और लोगों के सामने भी ये बहुत बड़ी चुनोती है कि मांके दर्शन भी किये जाएं हाजरी भी लगाई जाएं और अपने स्वास्ते का भी ध्यान रखा जाए हाला कि मंदिरों की तरफ से पूरे इंतिजामात कर दिये गए हैं दिल्ली के बड़े मंदिरों की अगर हम बात करें तो तमाम रूल्स और रेगुलेशन्स के होडिंग्स लगाए गए हैं सेवकों को बिठाया गया है सेवकों को अपील की गई है कि लोगों को समझाएं कि किस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें कोविड-19 के प्रोटोकॉल्स का पालन करना कितना जरूरी है ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर जहां शद्धालू भी जागुक हैं बिना मास्क के मंदिरों में एंट्री नहीं दी जा रही है तो वहीं दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि पुलिस प्रसाशन भी मुस्तेदी से यहां पर नजर आ रहा है अभी हमने कालका जी के पुजारी की बयान सुना हुनका ये कहना था कि पुलिस प्रसाशन की ओर से भी तमाम इंतिजामात कर दिये गए हैं और मंदिर प्रसाशन की तरफ से भी तमाम इंतिजामात कर दिये गए हैं कि कैसे लोगों को सुरक्षित रखा जाए और मा के दर्बार में हाज़ी भी लगाई जाए बेरहाल आके बढ़ेंगे आज से शाहर दिन नवरात्र शुरू हो गए हैं इस साल नवरात्र पर 58 साल बाद शुप सयोग बन रहा है जोती शस्त्र के अनुसार शनी और गुरू ग्रह गरीब 58 साल के बाद अपनी राश्री में मौजूद रहेंगे तो वहीं मा बगला मुखी उपासा के जोती राज़ आच्वारे लोके शास्ट्री ने बताया कि इस साल पुषोत्ता मास होने के कारण नवरात्रिका पर एक महीना विलम से आया है ये योग इस बार 58 साल बाद बना है जिसमें शुब संयो कल स्थापना के लिए बेहट शुब है मा की उपासना के लिए सुबा साथ बचकर 32 मिनिट पर धट स्थापना के लिए शुब अपसाद है जिसके बाद मा की चौकी पर लालासन पर माता को विराजमान कर भक्ति भाव से नवरात्र का पूजन कर सकते हैं